नमस्कार दोस्तों, अक्सर हमारे मन में यह प्रश्न उठता है कि हमारे पूजा घर में किस धातु की मूर्ति रखना शुभ होता है और कौन सी धातु की मूर्ति की पूजा करने से नुकसान होता है, क्योंकि आजकल बाजार में आधुनिकीकरण और स्टाइल के नाम पर भगवान की अलग-अलग धातु की मूर्तियां मिलने लग गई है। इसीलिए आप लोगों के लिए जाना बहुत ज़रूरी है कौन सी धातु की मूर्ति पूजा घर में रखना शुभ माना गया है। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक आप अपने इष्ट देवता की मूर्ति और तस्वीरों की जो संख्या होती है वो एक से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। साथ ही उन तस्वीरों और मूर्तियों की ऊंचाई भी चार पाँच छः इंच से ज़्यादा बड़ी नहीं होनी चाहिए। घर के मंदिर में शिवलिंग रखने का प्रश्न जहाँ तक है तो हो सके शिवलिंग नहीं होना चाहिए। यदि अति आवश्यक परिस्थिति हो आप रखना ही चाहते हैं तो घर में दो इंच से बड़ा शिवलिंग नहीं रखना चाहिए। यदि आपको अपने घर में मंदिर में बजरंगबली हनुमान जी की मूर्ति रखनी है तो बाजार से ऐसी हनुमान जी भगवान की मूर्ति लाएं जो बैठी हुई अवस्था में आशीर्वाद देती मुद्रा में हो। इसके साथ ही घर में मंदिर में रखने जाने वाली देवी देवताओं की मूर्ति या तस्वीरों की हमेशा जो प्रसन्न उनका मुख होता है वो हमेशा प्रसन्नचित्त दिखाई देना चाहिए। घर के मंदिर में शनिदेव और भैरव जी की मूर्ति रखना वर्जित माना गया है। घर में जो भी मूर्ति या तस्वीरें रखी जाए वो आपस में बीच में थोड़ा उनका गैप जरूर हो, इस बात का भी ध्यान रखें। अब प्रश्न आता है किस धातु से बनी भगवान की मूर्ति की पूजा की जाए, तो शास्त्र के अनुसार भगवान की जो मूर्ति होती है लकड़ी, पत्थर की, सोने चांदी या पीतल जैसी धातुओं से बनी शुभ मानी जाती है। ध्यान रखें घर के मंदिर में कभी भी हमें मिट्टी या चीनी के बने जो मूर्तियाँ आती है या प्लास्टिक पेरिस की जो मूर्तियाँ मिलती है वो नहीं लगानी चाहिए, उनकी पूजा पाठ नहीं करनी चाहिए, ये शुद्ध तत्व नहीं माने जाते। इस प्रकार की मूर्ति को घर पर लाने से नकारात्मकता आती है। इसके साथ ही प्रश्न ये आता है किन देवी देवताओं की मूर्ति लगाएं, तो हमारे प्राचीन सभ्यता में, हमारे हिंदू सभ्यता में शास्त्रों में पांच देवों की मूर्ति की पूजा बताई गई है। पहले सूर्य भगवान की, जिनकी आमतौर पर बहुत ही कम घरों में उपासना देखी जाती है। दूसरे हैं गणपति भगवान, तीसरे हैं विष्णु भगवान, चौथी माँ पार्वती, पांचवें देवाधिदेव महादेव। इन पांच देवों का प्रतिदिन हमें पूजा पाठ, ध्यान, आराधना करनी चाहिए। साथ ही साथ आप अपने पूजा घर में अपनी कुल देवी या कुल देवता की आराधना भी फोटो लगा सकते हैं। हमें किसी भी देवता की टूटी हुई मूर्ति या कटे फटे धुंधले जो चित्र होते हैं वैसी तस्वीर नहीं लगानी चाहिए। इस प्रकार की मूर्ति या तस्वीर लगाने से पारिवारिक कलह बना रहता है और आर्थिक नुकसान भी होता है। साथ ही साथ हमें भगवान की कभी भी कोई भी रुद्र रूप वाली मूर्ति नहीं लगानी चाहिए, इससे भी नेगेटिव एनर्जी आती है। इसीलिए साथ साथ में इस बात का ध्यान रखें कि भगवान का जो रुद्र रूप है वो बुरी शक्तियों के लिए था, हमारे लिए नहीं। और इसी साथ साथ इसीलिए कहा जाता है कि कभी भी घर में हमारे भैरव बाबा, भगवान शिव की नटराज वाली मूर्ति, शनिदेव की मूर्ति को लगाने के लिए मना किया गया है। इनके दर्शन आप भगवान के मंदिर में जाके करें, क्योंकि ये भगवान के रुद्र रूप माने गए हैं। इसके साथ ही हमें एक और महत्वपूर्ण बात का ध्यान रखना चाहिए, जो भी आप मूर्ति लाएँ वो अंदर से खोखली ना हो, ऐसी मान्यता है। इससे घर में लक्ष्मी जी का वास नहीं होता। कभी भी एक ही भगवान की एक से अधिक मूर्तियाँ ना रखें, इस बात का हमेशा ध्यान रखें आप।
आप जब भी घर में अपने मंदिर में स्थापित कर रहे हैं तो इसके बाद का ध्यान रखें कि आपके घर की मंदिर की दिशा कौन सी है। वास्तुशास्त्र के अनुसार पूजा घर के लिए पूर्व और उत्तर दिशा, जो पूर्व उत्तर का जो बीच का कोण है, ईशान कोण होता है, वो सर्वश्रेष्ठ माना गया है। यहाँ पर की गई पूजा से व्यक्तियों को जल्दी लाभ मिलता है और देवी देवता का वास हो सकता है। जहाँ तक हो सके आपके मंदिर में उठने बैठने की जगह जो होती है वो घर के अन्य जगह से ऊपर होनी चाहिए और कभी भी घर के मंदिर में बिखरा हुआ सामान नहीं होना चाहिए। देवी की मूर्तियाँ, पूजन सामग्री, धार्मिक पुस्तकें सब अपने स्थान पर होनी चाहिए। शंख को भगवान विष्णु का प्रतीक भी माना गया है, इसीलिए मंदिरों में इसको भी जरूर रखें, लेकिन एक से ज़्यादा शंख बिल्कुल भी घर में नहीं होना चाहिए। कई बार घरों में देखा जाता है लोग बाहर बाजार से बार बार शंख लेके आते रहते हैं और मंदिर में स्थापित करते रहते हैं, ये गलत माना गया है। साथ ही मंदिर में कोई भी लोहे से बनी वस्तु भी नहीं रखनी चाहिए, इससे शनि का दुष्प्रभाव पड़ता है। दोस्तों, ये थी भगवान की मूर्ति से संबंधित जानकारियाँ। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe करें। यदि आप ये वीडियो सोशल मीडिया पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक और Follow अवश्य करें। धन्यवाद।